सब्सक्राइब आफर चैनल फॉर डेली टेक्निलोजी एंड स्मार्टफोन वीडियो जो भी कमेंट्स करते हैं उन सभी कमेंट्स को तो हाला कि हम पर्सनली जावाब तो हमेशा दे देते हैं लेकिन इस पर्टिकुलिए संडे एपिसोड में कुछ उनिक कमेंट्स लेके आते ह सब्सक्राइब करते हैं तो विडियो स्टार्ट करने से पले मैं आप सभी का शुक्रिया दा करना चाहता हूं कि हमारा चैनल भी काफी अच्छी तरीक से ग्रो कर रहा है काफी अच्छे व्यूस आरे सब्स्राइबर भी बढ़ रहे और काफी अच्छे पॉजिटिव सब्सक्राइब करें नोकिया और करें आप यह अच्छा फोन है और आप आग बन करके ले सकते हैं मेरे सबसे आप Nokia 7 Plus के साथ मच जाओ कि Nokia 7 Plus ते Honor V10 काफी बेटर फोन है in terms of camera भी या फिर सभी चीजों में मतलब आपको processor भी काफी अच्छा मिल जाते के लिए 970 इसके अलावा आपको battery life भी काफी अच्छी मिल जाती है डिस्प्ले भी काफी अच्छा है और सभी काफी चीज़े अच्छी है तो मैं पस्तनले आपको रिकमेंड करूंगा Honor V10 के साथ आप चले जाओ अगर आपका budget रहेगा 22.5K तक और यह काफी अच्छा डील है मैं खुद काफी लोगों को रिकमेंड किया हूँ Honor V10 लेने के कबले और बाकी सब configuration similar है अगे का एक सवाल है वह योगेश का है और वह बहुत महिनत की आपने सब वीडियो बनाने के लिए आपका चैनल आगे जाएगा तो योगेश ठांक्यू वेरी मच यह जो आपका कमेंट है वो मेरे लिए काफी ज्यादा माइने रखता है कोशिश त के कमेंट पड़ता हो तो काफी अच्छा लगता है मतलब काफी जन्यूइन कमेंट रहते हैं और मेरे ओपिनियन को मेरे जो भी observation रहे उसके लिए वो काफी अच्छी तरुके से appreciation करते हैं तो सभी subscribers को मैं थैंक्यू बोलना चाहता हूँ इस मोखे पर और आगे उधित भाई हैं बोलते हैं कि sir honor v10 sbi card पे मिल रहा है वापिस होई सवाल है तो उसका है वह लोग बोलते कि मुझे camera display और battery के लिए चाहिए तो मैं फिर से वही दो रहाता हूँ कि honor v10 battery भी अच्छी है display भी अच्छा है और camera भी अच्छा है तो 22,000 के price range में आपको इससे better phone आज के तारिक लगता था लेकिन उसके लिए भी टेंशन लेने की कुछ ज़रूरत नहीं है आप अपने phone को ultra saving mode पे डाल के वह पुस पर्टिकुलर phone को चार्ज करेंगे तो काफी improvement हो जाएगा लगबक 1 hour and 40 minutes में पूरा phone चार्ज हो जाता है आपके सज्यद भाई गोलते है कि please suggest settings to be changed or not in the Gcam actually Gcam के लिए कुछ ज़्यादा change करने के ज़रूरत नहीं है यह अच्छ जैनफोन 5C के लिए था आप एक बार Gcam का जो application होगर install कर देते हो आप में उसमें bsg mode में जाना है और bsg mode में आपको इसमें pixel to time and करके है वो select कर देना है और HDR जो parameter इसको super high रख देना है और बस यह दो ही चीज़े बाकि सब चीज़े तो self-explanatory है तो यह दो चीजों को आप अगर set कर दे तो आपको काफी अच्छी low light photo मिल जाएगी आगे का एक सवाल है औ आपके पास already S9 Plus है तो आप as a secondary phone Zenfone 5G को use कर सकते है और आपका budget रहेगा तो आप OnePlus 6 के साथ भी जा सकते है दोनों जी फोन काफी अच्छे है लेकिन अगर आपको budget उतना नहीं रहेगा तो Zenfone 5G ले लो काफी अच्छा phone है डिस्पले भी अच्छा है बैटरी भी अच्छा ह और camera भी काफी अच्छा है और उसको camera आगे जाके भी काफी improve हो जाएगा आगे गोविन भाइं बोलते हैं कि इंस्टाल करने के लिए रूट की जरूरत है क्या तो नहीं गविन भाइं जी कैम मतलब क्या रहता है Google camera रहता है जो भी Google camera हम लोग पिक्सल के phones में यूज करते है उसका APK को extract करके कुछ XJ developers रहते हैं उसमें कुछ changes करके सभी device के लिए वो particular Gcam फब्लिश कर देते हैं तो इसे क्या गूगल का जो software processing है वो particular application में आ जाता है और picture जो भी photos है वो काफी अच्छी आ जाती है तो बस इतना ही है तो Gcam का बहुत ही safe application है इसे कुछ harmful application नहीं है तो आप उसको बिंदा से install कर सकते हो और रूट की भी कोई जरूरत नहीं है बात में सभूमा बुलते की फाइजी में अपडेट कर बाएगा एक्चली जो 31st July को अपडेट आया था वही final अपडेट आ फाइजी का जिसका last version 37.95 और इसके बाद एक 2 या 3 August को एक वरजन और रोल exposure की low light में उसको fix करने के लिए तो तब तक हम लोग वेट करते हैं लिगे फाइनल अपडेट होई था 31st July 37.95 आगे इम्रान बाए बोलते है कि 22,000 में कुछ अच्छा phone बोल तो Honor V10 ले ले या OnePlus 5D ले ले एक्चली Honor V10 आपको 22,000 में 2nd ले जाने की ज़रूरत नहीं है आपको original price में मिल जाएगा Amazon पे और OnePlus 5D के साथ जाना चाते हो तो वो भी मिल जाएगा जो भी आपका सुस्ता गिरेगा वो आप ले लो फोन मेरे सबसे Honor V10 काफी अच्छ है क्योंकि उसमें EIS भी आ गाए और photo quality भी काफी अच्छी है बात में महिश बै बोलते कि Hello Sir और Zenfone 5D के battery case है महिश भाइ Zenfone 5D के battery life काफी अच्छ है मैंने खुद अल्मॉस 15 दिन फोन को यूज की as my primary phone और मुझे लगबग OnePlus 6D जितनी battery life एक दिन की battery life मिल गई और दुसरी बात तो ऐसे है कि उसमें भी AI charging और Qualcomm 3.0 का quick charging support है तो देड़ गंटे में पूरा phone को भी चार्ज कर देता है त अगर आप open beta में और आपको कुछ भी इशु आएगा तो भी आपको service center वाले ज़रूरा मदद करेंगे ऐसा नहीं है कि वो लोग 1 beta program में इसलिए warranty उसकी वाइड हो जाएगी बीटा program OnePlus की तरफ सही है उनके company ने खुद नहीं रोल आउट किया बीटा टेस्टिंग के लिए औ एक्चुली मैंने LG G7 THINKYOU कर्ली पर्चिस किया था जैसे कि आपने वीडियो में देख लिया होगा और उसका में अभी रिवीव अग्रे सब करूंगा आगे आने वाली दिनों में और एक्चुली 36,000 पाइज में आपको वो मिल जाएगा अगर आप Flipkart के वाइबरन थे क्योंकि 2K का डिस्पले है कॉड एप्ले स्वाइब काफी अच्छी है कामेरा क्वालिटी पी अच्छी है तो लग बख अच्छा फोन है लेकिन इसके बैटरी लाइफ मुझे टेस्ट कर दी है क्योंकि सिफ 3000 पाइर के बैटरी है लेकिन वायर्लेस चारजिं अब चीजों से एमा एटू से वाउनर वीटें काफी बेटर है अनिकेद भाइ बोलते कि नोकिया से में प्रस में कुछ अपडेट आया क्या लोकिया से में अबी तर्क कुछ भी अपडेट नहीं आया लेकिन हाला कि जल्दी ही अपडेट आ जाएगा क्योंकि अल्मोस्ट क बारा तेरा तरीक चलू है और ऐसे में नोकिया का भी आउगस का सेकुरिटी पैच अपडेट आ जाएगा लेकिन अभी पता ने इसमें फेस अनलोग आएगा या नहीं आएगा नोकिया ने कंफॉर्ण तो किया ताकि सेवें प्लस को फेस अनलोग वो लोग दे देंगे ले देखते हैं आगे जाके कैसे वो सुधर जाती है अफ्रीदी मैं बोलते है कि भाई मेरे अच्छा लग रहा है या फिर वन प्लस फोन सा ले लिए अच्छी यह बहुत बड़ा कंफीजन है सभी लोगों के लिए कि है फाइजी ले ले या फिर वन प्लस 6 से ले ले तो बोलत फोन से कैमेर काफी अच्छा है फ्रंट फेसिंग नहीं बीडे अच्छा है तो कुछ ऐसे इस्यू नहीं है और आपको 27,000 में अगर मिले तो अच्छी डियल आप ले लो कि आपको आर्मोस्ट 8000 रुपे बच जाएंगे अगर आपको उतना बजट नहीं रहे गा तो और यह फोन आपको दो साल तक आराम से मिल जाए चल जाएगा कुछ इशू नहीं जाएगा Android इपी भी मिलेगा और security updates में इसमें मिलते जाएंगे प्रफुल मैं बोलते है कि मुझे कौन सा फोन लेना चाहिए वन प्लस 6 यह विवो नेक्स अच्छी दोनों काफी अच्छी है लेकिन में परसनल लेकर किसी को रिकमेंड करूंगा तो विवो नेक्स करूंगा अभी विवो नेक्स के बारे में मुझे पता नहीं कि वो लोग updates क कैसे दे देते हैं मतलब android पी आएगा लेकि उसके बाद कैसे अप्डेट साएंगे यह फिर सेक्रूर्टी अप्डेट से आएंगे आप देख सते हैं मेरा अभी डेली डरेवर विवो नेक्स ही है काफी अच्छा पसंद है फोन मुझे फोर्त अदर मिलियामपार के बैटरी शोटी चोटी चीजे है लेकिन इक जो उनकी टेकनोलोजी ब्याश्या है जिए एक जा फैसी अपने शाट्री कॉलिक हो अपने के लिए इएड़ेक्स पादान्यावल प्रिद क्रशन तर्शन और पर आपको विवो नेक्स थाएंगा तक मिल रहे तो आप वीवो नेक्स लि प्राइस में मिला था आफ्टर डिस्काउंट, HDFC डिस्काउंट और कुछ तो डिस्काउंट मिला था मुझे, तो यह 39,000 के प्राइस में मुझे मिला था, इसलिए मुझे काफी अच्छा यह डिल लगता है, JT Jones पुलते है कि, Have you tried VivoNex in the Freedom India Sale at Rs.1947? Actually, personally, मुझे इसा लगता है कि यह जो 1947 का जो सेल था, VivoNex का, वो एक गिमिक ही था, कुछ 10-20 फोन उन्होंने रख लिये लेंगे, लाखों लोग उसके उपर तूटे पड़े, तो मैंने तो एक बार ट्राइ किया, लेकिन उसकी साइट ही क्रैश हो गई थी, और फिर उसके बाद वो साइट ओपन हुई नहीं, और नेक्स ताम ट्राइ किया तो आउट आप स्टॉक बता रादा, सबस्क्राइब कर इस烟 हम要ग formidable यह उन सब्सक्राइब यह अगले वीडियो में तेलिएता है